रेगुलर bhindi pyaz वाली सब्ज़ी तो आपने बहुत बना के खाई होगी, पर भिंडी एक बार इस तरह से बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो वेलकम है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम भिंडी ली है, इसको धो लिया है और अब इसका पानी अच्छी तरह से सुखा लेंगे। पानी का सूखना ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैंने सारी भिंडियाँ सुखा ली हैं। आपकी लैंग्वेज में भिंडी को क्या कहते हैं ज़रूर बताइएगा। अब कढ़ाई में बहुत तेज़ गरम तेल लेना है और उसी तेज़ आंच पर इन भिंडियों को तलना है। इस तरह करने से भिंडी ज़्यादा ऑयल नहीं एब्जॉर्ब करेंगी और बढ़िया क्रिस्पी करारी हो जाएंगी थोड़ी देर में। तो इस तरह से हमें तलना है और जब थोड़ी इतनी तल जाएं तब मैंने ये प्याज के बड़े-बड़े पेटल्स काट लिए हैं और इस तरह से इसको भी फ्राई कर लेंगे। तो जब तक भिंडी थोड़ी श्रिंक होगी तब तक हमें इसको फ्राई करना है। तो आज का स्पेशल थैंक्स जाता है कुलदीप बर्डी जी को, जो कि जर्मनी से हमारे वीडियो देखते हैं, सुवर्णा धुले अकोला से। आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू हमारे वीडियोस देखने का, अप्रिशिएट करने का और कमेंट करने का। हमारे साथ जुड़े रहिए। तो देखिए अब यहाँ पर इस तरह से फ्राई हो गए हैं, तो मैंने एक टिश्यू पेपर में इनको निकाल लिया, जो एक्स्ट्रा ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेंगे। थोड़ी देर इनको ठंडा होने के बाद इनके जो एंड्स हैं इनको काट करके निकाल देंगे। बहुत ही tasty और स्पाइसी सी भिंडी हम बनाने जा रहे हैं ये, तो आप इसको वीकेंड पर ज़रूर बना के देखें। अब तैयार करेंगे मसाला। मसाला बिल्कुल डिफरेंट है। तो यहाँ पर मैंने 2 इलायची ली हैं और 8-10 लहसुन की कलियाँ, काली मिर्च आधा चम्मच और थोड़ा पानी डाल करके इसको पीस लेंगे। तो काली मिर्च के फ्लेवर वाली ये भिंडी है और बढ़िया सा इसका पेस्ट तैयार करना है। बहुत ही खुशबू वाला मसाला है ये। तो ये मसाला तैयार हो गया हमारा। तो आप मुझे बता दें आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं, जिससे मैं आपको थैंक यू बोल सकूँ। तेल गरम करेंगे, उसमें डाल देंगे आधा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा को थोड़ा चटकने देंगे। साथ में डालेंगे 1/4 चम्मच हींग और 2 लाल मिर्च। थोड़ी देर इनको फ्राई करेंगे खुशबू आने तक। मिर्च को हमें बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, नहीं तो देखने में ये अच्छी नहीं लगती है। और अब इसमें डाल देंगे ये तैयार किया हुआ मसाला। थोड़ा पानी लेकर के इसके जार को वॉश करते हुए डालेंगे। अब इसमें हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और नमक। तो नमक ये आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा है और मसाले को अब हम भून लेंगे हल्दी की स्मेल जाने तक। अभी मसाला अच्छी तरह से पक रहा है। अब इसमें डाल देंगे टमाटर की प्यूरी। आप चाहें तो पिसे टमाटर भी डाल सकते हैं, पर ये टमाटर प्यूरी मेरे पास थी जो कि जल्दी कुकिंग आसान हो जाती है, तो मैं कभी-कभी यूज़ कर लेती हूँ और कलर भी बढ़िया आता है रेसिपी का। तो इसके साथ भी 1-2 मिनट तक पकाएंगे। और ये अब मसाला बिल्कुल पककर तैयार हो गया है। तो यहाँ पर ये जो फ्राई की हुई भिंडी और प्याज थी उसको डाल देंगे और अभी इसको 1 मिनट तक ऐसे चला करके पकाएंगे। आंच को मीडियम रखेंगे, अच्छी तरह से हल्के हाथों से चलाना है।
तो बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगने वाली, पर टेस्ट बहुत ही अलग आएगा। और इसको ढक देंगे धनिया डाल करके और एक से दो मिनट तक इसको धीमी आंच पर पकाएंगे। ऊपर से पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये भुनी मसाला वाली भिंडी हम बना रहे हैं, तो सिर्फ एक मिनट ढक करके पकाएंगे। ऑलरेडी भिंडी गल चुकी थी और अब एक मिनट हो गया है। और ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है, कलरफुल और अच्छा स्पाइसी इसका टेस्ट है। तो इसमें काली मिर्च का जो फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा लग रहा है इस भिंडी में। स्पेशलिटी इसकी यही थी। और तो ज़रूर इसको बना के देखिए, मुझे उम्मीद है कि आप लोग को पसंद ज़रूर आएगी। इसको मैंने नाम दिया है pepper masala bhindi. तो बस एंजॉय करिए इसको पराठा पूरी रोटी के साथ। देखते रहिए Samad's Kitchen. Thank you so much.